सुजीत, मायूसी का माहौल अब भी है वहां पर या फिर अभी उम्मीद की किरण बाकी है? क्योंकि कल नतीजे आने हैं, लेकिन उससे पहले जो एग्जिट पोल आए हैं वो दरअसल सीएम के फेवर में नहीं है।
बिल्कुल नेहा, मायूसी का माहौल तो हम नहीं कहेंगे, लेकिन एग्जिट पोल में जो नतीजे आए हैं उसको उसको मानने के लिए तैयार नहीं है jdu, खासतौर पर एनडीए के जो नेता हैं। और कल दिन भर इसी माथापच्ची में लगे रहे तमाम लोग, जो नेतागण हैं, जो पार्टी ऑफिस में एक एक सीट का आकलन करके वो ये मानने को तैयार नहीं है कि एनडीए को बहुमत नहीं आएगा। उनका कहना है कि करीब 130 135 के करीब में सीट उनको आ रही है और जो एग्जिट पोल में दिखाया गया है वो उस पर तर्क भी देते हैं कि पहले के एग्जिट पोल किस तरह से गलत हुए थे। मुख्यमंत्री नीतीश कुमार भी आश्वस्त हैं, उनकी बातचीत जो नेताओं से हुई है लगातार, वो सभी को ये कह रहे हैं कि आप निश्चिंत रहिए, सरकार हमारी ही बनेगी। तो मायूसी का इस तरह के नहीं, लेकिन एक, एक मन में एक, एक कह सकते हैं कि अब 24 घंटे से भी कम का समय रह गया पहला रुझान आने में, तो ऐसे में आ, मन में धुकधुकी तो लगी हुई है। परिणाम आने का जो परीक्षा देने के बाद जो परिणाम के को लेकर छात्रों में होता है उस तरह का है, क्योंकि ये सबसे कठिन चुनाव रहा है हम ये नीतीश कुमार के लिए, ये हम कह सकते हैं, क्योंकि जिस तरह से ग्राउंड पे पंद्रह साल के शासन का एंटी इनकम्बेंसी दिखाई दिया, तो वो निश्चित रूप से वो चीज है। और आप देखिए कि हमेशा नीतीश कुमार ने जो भी पिछले 2005 में हो, 2010 में हो, 2015 में हो, वो जिस गठबंधन में भी रहे और अच्छी मेजोरिटी के साथ, पूर्ण बहुमत के साथ वो उन्होंने सरकार बनाई है। इस बार खुद jdu की तरफ से या एनडीए की तरफ से कहा जा रहा है कि बहुमत आ जाएगा, 122-23 का बहुमत का आंकड़ा है, 130-35।
ठीक है, ठीक है सुजीत, मैं लौटूंगी आपके पास। हमारे दो संवाददाता भी हमारे साथ जुड़े हुए हैं, उनके पास भी वापस आएंगे। लेकिन इस बीच बिहार में कांग्रेस का जोश भी हाई है। दरअसल दो बड़े नेता दिल्ली से पटना कूच कर चुके हैं ताकि हालात काबू में रहे।
जाति और धर्म का बंधन बिहार तोड़ेगा और पूरे देश के लिए एक नई दशा और दिशा की शुरुआत करेगा। हमारे देश को भारतीय जनता पार्टी ने नफरत, बंटवारे, जात और धर्म में बांट दिया है। हर व्यक्ति एक दूसरे का धर्म और जाति पूछने लगा है। कहीं ना कहीं रोजगार, युवाओं की आशा आकांक्षा पीछे खो गई।
देश के विभिन्न हिस्सों से जो बिहार में, उत्तर प्रदेश में, झारखंड में, बुंदेलखंड में थे, जिनमें बड़ी संख्या बिहार के लोगों की भी थी, तो अपने आप को ठगा सा महसूस करते थे कि अगर हमारे यहाँ रोजगार होते तो जो अपमान का दंश उनको झेलना पड़ा था शायद वो ना झेलना पड़ता। और अगर नतीजे खराब आते हैं तो मैं मानता हूं उसके लिए वर्तमान सरकार को शायद उसने दोषी माना होगा जो नहीं।
इतना स्पष्ट है कि बिहार के लोगों ने मन बना लिया है एक नई सरकार का, जो उनके जाती जिंदगी में जो कोहराम मचा हुआ है, रोजगार का सवाल हो, स्वास्थ्य, शिक्षा, दवाई, सिंचाई का मामला हो, जो नेता प्रतिपक्ष तेजस्वी जी लगातार लोगों के साथ एक इलेक्ट्रीफाइंग सिनर्जी में थे, मैं समझता हूं उसकी तस्दीक हुई है। महागठबंधन के नैसर्गिक जो आप, आपसी तालमेल था उसकी जीत हुई है। सच कहूं तो बिहार की जीत होने जा रही है 10 नवंबर को।
कोई नेक टू नेक फाइट नहीं है। एग्जिट पोल्स में जो होता है वो जो जिनको मध्यम दर्जे हैं के लोग हैं और अमीर हैं उनके द्वारा ज्यादा नतीजे आते हैं। जो गरीब की झोपड़ियों के वोट हैं वह एग्जिट पोल में परिलक्षित नहीं होता है। और यह जो 40 प्रतिशत हमारे गरीब जो हैं वह पूरे के पूरे तौर पर एनडीए गठबंधन के साथ है। सरकार पूर्ण बहुमत, दो तिहाई के बहुमत से बन रही है।
कुमार अभिषेक हमारे संवाददाता rjd दफ्तर के बाहर से हैं, कुमार कुणाल jdu दफ्तर के बाहर से। सबसे पहले कुमार अभिषेक का रुख करेंगे। कुमार, डबल जश्न की तैयारियां वहां पर चल रही हैं या फिर थोड़ा कदम फूक फूक कर रखा जा रहा है, कल तक का इंतजार किया जाएगा, और क्या हिदायतें दी गई हैं tejashwi yadav की तरफ से कार्यकर्ताओं को?
नेहा, मैं tejashwi yadav के घर के बाहर, जो लालू और राबड़ी देवी का सरकारी आवास है, मैं उसके घर के बाहर मौजूद हूं और आपके मैं दृश्य दिखा दूं। ये आ, वो घर है जहां इसके भीतर tejashwi yadav मौजूद हैं। आज उनका जन्मदिन है, लेकिन जिस तरीके से इस चुनाव में नैरेटिव अलग सेट किया है tejashwi yadav ने, कुछ उसी तरीके से छवि बदलने की भी एक कवायद है। और आप देख लीजिए, आज जन्मदिन है, कल, आ, कल नतीजे आएंगे, जश्न का दिन हो सकता है, लेकिन इस पूरे इलाके में न तो एक भी पोस्टर मौजूद है, न ही कार्यकर्ताओं की आपको बहुत मौजूदगी दिखेगी। यहां पर सिर्फ आ, मीडिया के लोग दिखाई दे रहे हैं, कुछ इक्के दुक्के कार्यकर्ता जरूर आए हैं जो कि किसी तरीके से तेजस्वी को बधाई देना चाहते हैं। इस तरीके की गाड़ियों में आ, कुछ लोग आए हैं, उनके लिए आ, ये जो गिफ्ट है आप देख सकती हैं कि ये आम के पेड़ और इस तरीके का गिफ्ट लेकर के आए हैं। लेकिन मैं जो बात कह रहा हूं वो ये कि पूरी तरीके से छवि बदलने की भी कोशिश है, पहले की जो छवि है उससे निकलने की कोशिश है, क्योंकि जन्मदिन हो, जश्न का वक्त आने वाला हो और rjd कार्यकर्ता सड़कों पर न दिखाई दें, उनके पोस्टर्स, बैनर बिल्कुल नहीं दिखाई दें, ये अपने आप में बिल्कुल ताज्जुब लगता है। और जिस तरीके से tejashwi yadav और rjd ने साफ कहा है कि सादगी से उनका जन्मदिन मनेगा, किसी तरह का कोई हुड़दंग नहीं हो सकता। अगर आ, कल जीत होती है तो कोई भी सेलिब्रेशन सड़कों पर हर्ष फायरिंग और दूसरे तरीके का नहीं दिखना चाहिए। तो ये बहुत बड़ा बदलाव एक कह सकते हैं कि छवि को लेकर के है और इसको बहुत कुछ हद तक मेंटेन करने की कोशिश भी हो रही है। कोई कार्यकर्ता यहां पर मुझे दिखाई नहीं दे रहा इक्के दुक्के कार्यकर्ताओं को छोड़कर, जबकि अगर पहले का वक्त होता तो ये पूरा का पूरा इलाका पोस्टरों से पटा होता।
ठीक है।